तीन नेताओं के साथ ईडी की पूछताछ चल रही है। लालू यादव से आज पूछताछ हो रही है, उधर भूपेंद्र हुड्डा से पूछताछ है और हेमंत सोरेन से भी ईडी पूछताछ करने उनके घर गई, लेकिन 31 तारीख को हेमंत सोरेन ईडी के सामने पेश होंगे। इन तमाम पूछताछ को लेकर कई सियासी सवाल भी खड़े हो रहे हैं। इस सब पर केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने NDTV से बात की। नित्यानंद राय ने कहा कि जो भ्रष्टाचार करेगा उस पर कार्रवाई होगी।
आज सुबह ईडी ने लालू यादव को पूछताछ के लिए बुलाया। दूसरी तरफ झारखंड में भी हेमंत सोरेन से ईडी पूछताछ करेगी। मेरे साथ केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय साहब हैं। सर, कल बिहार में आपकी सरकार बनी और आज आरोप लगने लगा कि ईडी की रेड लालू यादव परिवार पर पड़।
गलत आरो, गलत आरोप है उनका। जो भ्रष्टाचार में लिप्त होगा, जो अपने सत्ता का दुरुपयोग करके, पावर का दुरुपयोग करके गरीबों के खून पसीने की कमाई और जिनके पास घर बनाने से ज़्यादा ज़मीन नहीं है, थोड़ी ज़मीन जिसके पास है उसको भी नौकरी देने के नाम पर ज़मीन उनसे ले लेना, यह बहुत बड़ा अपराध है। गरीबों की आह पड़ी है और कानून तो जाएगी जहां इस प्रकार की आपराधिक घटनाएं होगी, जहां घोटाले होंगे।
लेकिन आरजेडी कह रही है कि ये ईडी की नहीं, ये बीजेपी की रेड है।
क्यों, कैसे बीजेपी के दिन हम उनसे स्पष्ट पूछना चाहते हैं, ईडी स्वतंत्र इकाई है, जहां कानून के खिलाफ कार्रवाई तो वहां वो लोग कानून तोड़ने का काम करते हैं, तो कानून जहां टूटेगा उसके खिलाफ तो कानून कार्रवाई करेगी नहीं। ईडी तो स्वतंत्र इकाई है। और मैं उनसे स्पष्ट रूप से पूछना चाहता हूँ श्रीमान लालू जी से और श्री तेजस्वी जी से कि आप याद कीजिए चारा घोटाले के मामला को। अभी तो खैर ये मामला जो चल रहा है, ऐसे वो भी मामला कोई बंद नहीं हुआ, चल ही रहा है। चारे घोटाले में जिस समय सीबीआई को केस सौंपा गया, जब सीबीआई चार्जशीट दाखिल की, एफआईआर, एफआईआर की चार्जशीट दाखिल की और जब जेल गए, किसकी सरकार थी? या तो कांग्रेस की सरकार थी उस समय में, या नहीं तो देवगौड़ा जी की, और नहीं तो गुजराल जी की सरकार थी। और उस समय आप केंद्र की सरकार में भी सम्मिलित थे, तो क्यों उस समय भी तो आपके पास केंद्र की एजेंसियां, जिसको कहते हैं कि केंद्र के इशारे पर चलती है, नहीं, वह कानून की एजेंसी है, केंद्र की एजेंसी नहीं है। कानून अपना काम कर रही है।
सर, आखिर में एक सवाल, झारखंड में भी आरोप लग रहा है कि बीजेपी चाह रही है कि वहां सरकार बन जाए और इसलिए हेमंत सोरेन पर एक तरह से दबाव है, ये बड़ा आरोप लगा रहे हैं।
यह गलत आरोप है। मैं पहले भी कहा ना कि जहां लोग कानून तोड़ेंगे, भ्रष्टाचार करेंगे, घोटाला करेंगे और अपने लिए धन इकट्ठा करेंगे और जिस धन से विकास होना चाहिए, विकास का वो अपने हित में लोग लगाएंगे, तो कानून तो वहां जाएगी। ईडी तो स्वतंत्र इकाई है और उससे इसको कोई मतलब नहीं होता है। ईडी स्वतंत्र इकाई अपना काम कर रही है।
तो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय, जिनका साफ कहना है कि ईडी की जो कार्रवाई है उसका कोई राजनीतिक मायने निकालना गलत है, क्योंकि ईडी एक स्वतंत्र इकाई है और फिलहाल करप्शन के जो आरोप है उसकी जांच हो रही है। पटना से कैमरा पर्सन राज गुप्ता के साथ रणवीर, NDTV India के लिए।